हेलो बच्चों, यार आज है ना सबसे इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि आज हम Aldol, Cannizzaro और हैलोफॉर्म का रिवीजन करने वाले हैं। ये जो तीन रिएक्शंस हैं, ये बोर्ड का एग्जाम हो, JEE का एग्जाम हो, NEET का एग्जाम हो, स्टेट एंट्रेंसेस के एग्जाम हो, हर जगह पर आपको दिख जाएंगे। तो this is one of the most important revision का जो लेक्चर हम करने वाले हैं, ठीक है। जो लोग चैनल पर नए हैं, ये esaral के organic chemistry की रिवीजन सीरीज है और मेरा नाम है Prateek Gupta, ग्रेजुएट हूं आईआईटी बॉम्बे से और हजारों बच्चे आज तक जो मेरे से पढ़े हैं वो आईआईटीज में, एनआईटीज में और NEET में ऑलरेडी जा चुके हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं बिना किसी विलंब के। Aldol condensation, ये किसकी रिएक्शन होती है? ये उन वाले एल्डिहाइड और कीटोन की रिएक्शन होती है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन होता है। क्या होता है? अल्फा हाइड्रोजन होता है। क्या रोल है अल्फा हाइड्रोजन का, अभी देखेंगे। खास बात क्या है कि हम पूरा मैकेनिज्म सहित रिएक्शन को देखने वाले हैं, तो अगर आपको कुछ भी नहीं आता ना तो भी आप Aldol पूरा सीख जाओगे। चलिए हम OH माइनस लेते हैं। क्या लेते हैं? OH माइनस। और ये क्या होता है? डाइल्यूट होता है। क्या होता है? ये डाइल्यूट होता है, मतलब इसमें बहुत सारा पानी भी मिला हुआ होता है। डाइल्यूट OH माइनस लेते हैं। टेम्परेचर आप देख रहे हो कम है, टेम्परेचर ज्यादा कर देते हैं तो क्या प्रॉब्लम होती है वो भी आपको बताऊंगा। तो होता क्या है कि दो मॉलिक्यूल इस एल्डिहाइड के, जिसको हम एसिटल एल्डिहाइड के नाम से भी जानते हैं, एसिटल्डिहाइड के नाम से भी जानते हैं इनफैक्ट, इसके दो मॉलिक्यूल रिएक्ट करके एक सिंगल मॉलिक्यूल बना लेते हैं, सिंगल मॉलिक्यूल बना लेते हैं। तो यहां पे क्या हो रहा है? एसोसिएशन हो रहा है। दो मॉलिक्यूल मिलके एक मॉलिक्यूल बना रहे हैं, तो एसोसिएशन हो रहा है। कैसे हो रहा है मैकेनिज्म में देखेंगे। Aldol क्यों बोला जाता है? देखो ये OH ग्रुप, इसका आखिरी लेटर्स ऑल, ये CHO group, इसके पहले लेटर एल्ड, एल्डिहाइड का एल्ड, दोनों को मिला देंगे तो क्या बन जाएगा? Aldol. Aldehyde plus alcohol aldol बन जाएगा। अब जब हम इसको हीट करते हैं तो E2 mechanism के थ्रू, E2 mechanism के थ्रू, जैसा आपको दिख रहा है यहां पे ये जो H है और यहां पे जो OH है यहां से बाहर हो जाएगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा और बन जाएगा हमारे पास CH3 CH double bond CH CHO। ठीक है, तो इन दोनों रिएक्शन के नाम अलग-अलग होते हैं। इसका नाम तो Aldol रिएक्शन होता है, Aldol रिएक्शन होता है। और यहां पे क्योंकि आपने देखो स्टूडेंट्स क्या करा दिया है, आपने यहां पे कंडेंसेशन करा दिया है, पानी को बाहर निकाल दिया है, तो इसका नाम अलग होता है aldol condensation. यहां पे बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है, तो कंफ्यूजन क्लियर करना सही मतलब जरूरी है। अब आते हैं मेन चीज पर, सर ये मैकेनिज्म कैसे होता है, यहाँ पे जादू कौन सा हो रहा है सर ये तो बताओ। चलो आपको जादू दिखाते हैं।
ये सब ठीक है, ये भाषा लिखी हुई है। एक्वस बेस में दो एसिटल्डिहाइड मॉलिक्यूल्स रिएक्ट करते हैं, बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड जिसको हम Aldol बोलते हैं, और रिएक्शन को Aldol रिएक्शन बोला जाता है। हो कैसे रहा है समझते हैं। अब देखो, जब मैं इस पे OH माइनस का अटैक कराऊंगा, सबसे बड़ा कंफ्यूजन एक चीज होती है बच्चों को कि ये OH माइनस अभी कहां पे जाएगा। सबसे पहला attack OH minus C double bond O पे करेगा। सर पर ये तो हमारे टीचर ने बताया ही नहीं था। कोई बात नहीं, उन्होंने इसलिए नहीं बताया था क्योंकि जब ये रिएक्शन होगा तो समझना कि क्या बनेगा। जब ये रिएक्शन होगा तो यहां पे माइनस आएगा, इधर OH लगेगा और इधर H लगेगा। अब आपने एक न्यूट्रल स्पीशीज पे नेगेटिव चार्ज ला दिया है, तो ये वापस से अपने इलेक्ट्रॉन को नीचे भेजेगा और ये वापस बाहर निकल जाएगा। तो जहां से चालू किया था वहीं पे वापस आ गए। तो ये रिएक्शन क्या हो जाएगा? ये रिएक्शन रिवर्सिबल रिएक्शन होता है। क्या होता है? Reversible reaction. तो जो रिएक्टेंट था एग्जैक्टली सेम हमको वही मिलेगा। पर आपको एक चीज और पता होगी, जिसने केमिकल काइनेटिक्स को बहुत ढंग से पढ़ा होगा, और ये मैं बार बार बताता हूं कि रिएक्शन कोलिजन्स से होता है। तो ये जो OH माइनस है किसी पर्टिकुलर केस में ये जाके इससे भी टकराएगा। अब ये इससे टकराएगा तो इस कार्बन की हालत जो है वो एकदम टिपिकल है। टिपिकल क्यों है? क्योंकि ये कार्बन बहुत तगड़े minus I minus M group से जुड़ा हुआ है। तो सर उससे क्या हुआ? उससे यहां पे एक बहुत तगड़ा डेल्टा प्लस आया। तो सर उससे क्या हुआ? तो ये जो हाइड्रोजन है ये एसिडिक हो गया, ये हुआ। ठीक है, एसिडिक कैसे हुआ? हम किसी भी एसिड की स्ट्रेंथ को स्टेबिलिटी से कंपेयर करते हैं। किसकी स्टेबिलिटी? Conjugate base. तो जब ये H यहां से जाएगा, टाटा बाय बाय बोल के इस मॉलिक्यूल के यहां से जाएगा, तो माइनस इधर दे के आएगा। जैसे इस कार्बन पे माइनस आएगा वो रेजोनेंस के थ्रू ऑक्सीजन पे पहुंच जाएगा। तो ये बेस तो एक ठीक ठाक काम कर जाएगा जो अपना OH माइनस है। क्यों? क्योंकि यहां पे एसिडिक स्ट्रेंथ है, कुछ तो एसिडिक स्ट्रेंथ है, क्योंकि नेगेटिव चार्ज फाइनली ऑक्सीजन पे जा रहा है। तो हमारे पास क्या स्पीशीज बनेगी? हमारे पास एक इनोलेट आयन बनेगा, कुछ ऐसा। ठीक है, रेजोनेंस होके ये चार्ज कहां पे जा सकता है? इधर जा सकता है, इस ऑक्सीजन पे जा सकता है। चलिए, तो ये बात आपको समझ में आई। तो यार हजारों केसेस में कुछ पर्टिकुलर केस में यहां पे ये जो एसिड बेस रिएक्शन हुआ वो भी हो जाता है। और जैसे एक बार ये रिएक्शन होता है तो ली शैटेलियर प्रिंसिपल जो केमिकल इक्विलिब्रियम में आपने पढ़ा होगा उसके बेसिस पर रिएक्शन आगे जाना शुरू कर देता है। तो कंफ्यूजन नंबर वन जो हमको क्लियर करना है कि अभी भी ये OH माइनस न्यूक्लियोफाइल की तरह से काम कर रहा होगा, पर उसका कुछ रिजल्ट नहीं आ रहा, इसलिए मेजरली जो रिएक्शन है वो एसिड बेस रिएक्शन के थ्रू आगे जाती है। चलो अब हमारे पास ये बन गया, हमने यहां पे दो मॉलिक्यूल लिए हैं, तो एक और मॉलिक्यूल यहां पे होगा, ये वाला मॉलिक्यूल, एक और ये मॉलिक्यूल होगा। अब इस कार्बन पे माइनस है। अब आप सोचोगे सर कि ये माइनस चार्ज तो ऑक्सीजन के पास रहना चाहिए, ऑक्सीजन के पास रहना चाहिए, पर जब हम एक न्यूक्लियोफाइल की तरीके से अटैक करवाते हैं, जैसा हमने पिछले रिएक्शन पिछले लेक्चर में भी देखा था, तो कौन बेटर न्यूक्लियोफाइल है, कार्बन का माइनस की ऑक्सीजन का माइनस? सर कार्बन का माइनस। क्यों? क्योंकि उससे चार्ज सहन नहीं हो रहा, तो वो तड़प रहा है कि किसी पे तो जाके अटैक कर दूं, तो अटैक किससे होगा? कार्बन के माइनस से होगा। अब ये क्या करेगा, इधर जाके अटैक करेगा। तो फर्दर रिएक्शन क्या होगी, चलो वो देखते हैं।
ये OH माइनस आया, इसको खाया, यहाँ पे इस पे माइनस चार्ज आया, अब ये इस पे अटैक करेगा जैसा कि हमने देखा, और ये अपना रेट डिटरमिनिंग स्टेप होगा। ये क्या होगा? अपना रेट डिटरमिनिंग स्टेप होगा, ठीक है। हमारे पास फाइनल मॉलिक्यूल क्या बन गया? हमारे पास ये मॉलिक्यूल बना, तो किस पे माइनस चार्ज आया भाई? ये इधर जाके इसने अटैक किया तो इस ऑक्सीजन पे माइनस आया। हमने बहुत सारा पानी ले रखा था, ये ऑक्सीजन का माइनस इससे जाके पानी लेके आ जाएगा। क्या लेके आ जाएगा? पानी से, सॉरी H लेके आ जाएगा, हाइड्रोजन लेके आ जाएगा। तो फाइनल मॉलिक्यूल क्या बन गया अपने पास? अपने पास मॉलिक्यूल बन गया Aldol. ये यहाँ पे एल्डिहाइड ग्रुप और ये यहाँ पे अल्कोहल ग्रुप, तो क्या बन गया अपने पास? Aldol बन गया। अब जब हम इसको हीट करेंगे तो फिर यहाँ पे E2 mechanism के थ्रू एलिमिनेशन हो जाएगा और हमारा ये प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। इसको हीट करने पर यहां से पानी बाहर निकल जाएगा और पानी बाहर निकलने पर फाइनली अपना ये प्रोडक्ट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? हमारा aldol condensation वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। तो मैकेनिज्म समझ में आया, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। दो तरह से Aldol होता है। एक तो होता है सिंपल Aldol, जब हमने सिर्फ एक ही एल्डिहाइड या कीटोन लिया है। रिएक्शन, Aldol रिएक्शन सिर्फ कब होता है? ये सिर्फ तब होता है जब प्रेजेंट होता है अल्फा एच। क्लास में प्रेजेंट होना चाहिए, प्रेजेंट सर होना चाहिए अल्फा एच, वरना Aldol नहीं होगा। अल्फा एच होने के बाद ही Aldol रिएक्शन, aldol condensation होता है, वरना नहीं होता है। जब हम पांच डिग्री सेल्सियस पे करते हैं तो प्रोडक्ट Aldol बन जाता है, वहीं पे रुक जाता है। और अगर हम हीट कर देते हैं तो प्रोडक्ट क्या बन जाता है? प्रोडक्ट aldol condensation वाला प्रोडक्ट बन जाता है। तो यहां पे क्या होगा भाई, यहां पे अल्फा एच है, यहां पे तीन तीन अल्फा एच है, तो इधर नेगेटिव चार्ज बनेगा, नेगेटिव चार्ज बनेगा। इसके जैसा एक और मॉलिक्यूल होगा, एक और मॉलिक्यूल होगा ऐसा, ये इस पे अटैक कर देगा। तो जब ये इस पे अटैक करेगा तो यहाँ पे कैसा कुछ सीन दिखेगा हमको, ये इस पे जाके अटैच हो जाएगा, ठीक है, और हमारे पास बन जाएगा ये OH। क्या बन जाएगा हमारे पास? OH बन जाएगा, ठीक है। तो हमको साफ साफ दिख रहा है ये डबल बॉन्ड O, यहाँ पे ये मॉलिक्यूल, इसको उल्टा कर दिया थोड़ा बेटर रिप्रेजेंटेशन के लिए, और यहाँ पे बन गया OH। इसको अगर हम खोल के देखेंगे ना तो शायद आपको बेटर समझ में आएगा। ये CH3 है तो इधर CH2 minus बना होगा, ये अटैक किधर करेगा? C डबल बॉन्ड O पे, इधर भी CH3 है और इधर भी CH3 है। ये जब इस पे अटैक करेगा तो ये माइनस चार्ज इधर से हटेगा, इनके बीच में बॉन्ड बन जाएगा। नए बॉन्ड अभी आपको अलग कलर से दिखा देते हैं। तो यहाँ पे बीच में बॉन्ड बन गया, ये नया बॉन्ड है। जब अटैक हुआ होगा तो ये जो है यहाँ पे, ये तो पुराना ही बॉन्ड है अपना, यहाँ पे तो O पे माइनस चार्ज आ जाएगा, ठीक है। आई बात समझ में, क्योंकि अटैक हुआ, बॉन्ड इधर खुला होगा, O पे माइनस चार्ज आएगा, ये O का माइनस चार्ज H2O से क्या लेके आ जाएगा, एक H लेके आ जाएगा, एक H लेके आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या ऐड हो जाएगा, H add हो जाएगा। तो ये मॉलिक्यूल और ये मॉलिक्यूल एकदम सेम है, बस रिप्रेजेंटेशन इतना सा है कि ये लाइन डायग्राम है। आई बात समझ में। और जब हम इसको हीट करेंगे, जब हम इस प्रोडक्ट को हीट करेंगे तो सबसे स्टेबल एल्कीन बनेगी। क्या बनेगा? सबसे स्टेबल एल्कीन बनेगी। देखो इस OH के साथ H निकालने के लिए एक तो ये वाला H available है और एक ये वाला H available है, इसको हम A और B बोल देते हैं।
बीटा कार्बन पे होना चाहिए ना एच, E2 होने के लिए। E2 revise नहीं किया हो तो पीछे जाके कर लेना। तो ये अपना बीटा वन कार्बन, ये अपना बीटा टू कार्बन, तो H कहां से हटेगा? बीटा टू कार्बन से हटेगा। क्यों? क्योंकि एल्कीन ज्यादा स्टेबल बनेगी, आपको ज्यादा स्टेबल एल्कीन को बनाना होता है। ज्यादा स्टेबल एल्कीन क्यों बनेगी? क्योंकि नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा बनेंगे। तो फाइनल प्रोडक्ट क्या बन गया? फाइनल प्रोडक्ट अपना ये बन जाएगा। Aldol दो तरीके से हो सकता है, एक तो जब आपने एक ही स्पीशीज लिया, सिंगल स्पीशीज, जैसा कि हमने इस केस में लिया था एसीटोन। क्रॉस Aldol भी हो सकता है, ये भी सिंपल Aldol का ही एक, अ, एग्जांपल है। इसमें फाइनल प्रोडक्ट ये बनेगा, आप बना के आराम से देख सकते हो, ठीक है। इसको आप खुद से बना के क्रॉस चेक कर लेना कि यही बन रहा है, और जब हम हीट करेंगे तो बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। फिर से रीजन वही है कि हमको maximum number of alpha hydrogen चाहिए होते हैं, ठीक है। तो ये आप खुद से करके देख लेना। चलिए बहुत बढ़िया। अब होता है क्रॉस Aldol. यहां पे बच्चों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है क्रॉस Aldol के अंदर। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स बहुत बनते हैं। अच्छा, कायरल सेंटर का ध्यान रखना है, आपसे हमेशा नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स पूछा जाएगा और आप कायरल काउंट करना भूल जाते हो। तो चलो आप इसकी आज तक की बेस्ट ट्रिक सीखोगे, बिना पूरे प्रोडक्ट बनाए ऐसे आंसर आएंगे ऐसे। अभी देखना फील आने वाली है। ये अपना क्या है? एसीटोन बाबा। ये अपना क्या है? एसिटल्डिहाइड बाबा, ठीक है। चलिए आई बात समझ में। अब हम जब इसका रिएक्शन कराएंगे OH माइनस डाइल्यूट 5 डिग्री सेल्सियस, मतलब एलिमिनेशन नहीं होगा, मतलब डबल बॉन्ड नहीं आएगा, मतलब प्रोडक्ट Aldol बनेगा। अब Aldol बनेगा तो चलो अब आपको इसके प्रोडक्ट बनाना सिखाते हैं कि प्रोडक्ट को कैसे बनाया जाता है। माइनस चार्ज कहां कहां पे आ सकता है? जहां जहां पे अल्फा एच है, तो माइनस चार्ज एक तो इस A1 position पे आ सकता है, इसको हम A1 बोल देते हैं, और एक इस B1 position पे आ सकता है, इसको हम B1 बोल देते हैं। एसीटोन का वो वाला कार्बन जिसके साथ डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन जुड़ा है उसको हम A बोलते हैं, और एसिटल्डिहाइड का वो कार्बन जिसके साथ डबल बॉन्ड O जुड़ा है उसको हम B बोलते हैं। सर ये आप नामकरण इतना क्यों कर रहे हो, अभी बताता हूं। अब देखो माइनस चार्ज कितनी स्पीशीज पे आ सकता है, एक तो एसीटोन के कार्बन पे माइनस चार्ज आ जाएगा, दोनों कार्बन सेम है तो इसको एक ही कंसिडर करेंगे, ठीक है, और एक अपना एसिटल्डिहाइड के कार्बन पे माइनस चार्ज आ सकता है। तो मतलब बेसिकली माइनस चार्ज आ सकता है A1 पे भी और B1 पे भी, ठीक है। अब इसका जो A1 का माइनस चार्ज है वो कहां कहां पे अटैक कर सकता है भाई, देखो इसका माइनस चार्ज अभी यहां पे मैंने लिख ही रखा है, टोटल अपने पास 4 मॉलिक्यूल हैं, ठीक है। अभी आपको बताऊंगा ये सब क्या चल रहा है। इसको अपन एक बार देखो, इसको एक बार के लिए भूल जाओ, ये शॉर्ट ट्रिक है, मेजर मेजर बताता हूं। इसका जो माइनस चार्ज आया है उसके पास दो ऑप्शन है, या तो वो एसीटोन के इस वाले कार्बन पे अटैक कर दे, एक ऑप्शन, या फिर वो एसिटल्डिहाइड के डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन वाले कार्बन पे अटैक कर दे। तो जो हमारा ये A1 का नेगेटिव चार्ज है, जो A1 वाला माइनस चार्ज है, उसके पास दो ऑप्शन है, या तो ए पे अटैक हो जाए या बी पे अटैक हो जाए। आया बात समझ में? सिमिलरली जो ये वाला अपना इधर एच जुड़ा हुआ है, इधर एसिटल्डिहाइड वाला माइनस चार्ज है, उसके पास भी दो ऑप्शन है, क्या क्या, कि वो ए पे अटैक कर दे या फिर वो बी पे अटैक कर दे। आया समझ में? तो मैंने नीचे यही पे, यहाँ पे ये ही लिखा हुआ है। सो this is अपना ए वन का minus charge and this is अपना बी वन वाला माइनस चार्ज। ए वन किस किस पे अटैक कर सकता है भाई? ए वन ए पे अटैक कर सकता है और ए वन बी पे अटैक कर सकता है। जब ए वन ए पे अटैक करेगा, ध्यान से समझना अभी, जब ए वन ए पे अटैक करेगा तो यहाँ पे देखो ये वाला जो कार्बन है इसकी दोनों वैलेंसी सेम है, और जब किसी कार्बन की दो वैलेंसी सेम होती है तो क्या कायरलिटी आ सकती है क्या? सर बिल्कुल नहीं आ सकती। तो क्या ये मॉलिक्यूल कायरल बनेगा क्या? सर बिल्कुल नहीं बनेगा। तो कितने प्रोडक्ट बनेंगे? सिर्फ एक प्रोडक्ट बनेगा। ठीक है, आपको क्या देखना है कि यार कायरल सेंटर कहां कहां पे जनरेट हो सकते हैं। यहां पे जब भी अटैक होगा तो ये भी सी एच थ्री है, ये भी सी एच थ्री है, तो कायरल नहीं बनेगा। तो जब ए वन ए पे अटैक करेगा, जब ए वन ए पे अटैक करेगा तो सिर्फ एक प्रोडक्ट बन रहा है। अब ए वन बी पे अटैक करेगा तो देखो प्रोडक्ट क्या बनेगा। जब ये इस पे अटैक करेगा तो अपना प्रोडक्ट बनेगा कुछ ऐसा। कैसा प्रोडक्ट बनेगा? कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनेगा। ठीक है, ये कौन सा वाला रिएक्शन है? जब अपना ए वन बी पे अटैक कर रहा है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे इस वाले कार्बन को देखो, इस वाले कार्बन पे एक वैलेंसी OH है, एक वैलेंसी H है, एक वैलेंसी सी एच थ्री है और एक वैलेंसी कोई दूसरी है। तो क्या ये कायरल बना क्या? बिल्कुल बना। तो वो वाले सेंटर, डबल बॉन्ड ओ के वो वाले सेंटर जहाँ पे कि दो वैलेंसीज अटैच्ड हो, वो कायरल बनता है। वो क्या बनता है? कायरल बनता है। तो इसलिए अपन ने इसको कायरल से मार्क कर रखा है। तो जब ए वन बी पे अटैक करेगा तो दो प्रोडक्ट बनेंगे, प्लस एंड माइनस। क्या बनेंगे? दो प्रोडक्ट बनेंगे, प्लस और माइनस का प्रोडक्ट बनेगा। आई बात समझ में? बच्चे क्या करते हैं, देखो पूरे पूरे प्रोडक्ट बनाते हैं, पूरा पूरा प्रोडक्ट नहीं बनाना होता, आपके पास इतना टाइम नहीं है। सिर्फ जिस तरह से काउंटिंग करा रहा हूं वैसे काउंटिंग करो। दो केसेस और बचे हैं। बी वन जो है वो ए पे अटैक कर दे। जब भी ए पर अटैक होगा इस पर्टिकुलर केस में तो देखो बी वन में खुद के अंदर कोई कायरल सेंटर है क्या? नहीं है। तो जब वो ए पर अटैक करेगा और उसमें ए में भी कोई कायरल सेंटर बनने की चांस नहीं है, तो टोटल कितने प्रोडक्ट बनेंगे? एक। जब बी वन खुद बी पे रिएक्ट करेगा, मतलब आपस में Aldol होगा, सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में Aldol होगा, तो जब ये इस पे अटैक करेगा तो वापस यहाँ पे कायरल सेंटर जनरेट होगा, तो कितने प्रोडक्ट बने? दो, प्लस एंड माइनस। क्या बना? प्लस और माइनस। तो टोटल कितने प्रोडक्ट बने? टोटल छह प्रोडक्ट बने। कितने प्रोडक्ट बने भाई? टोटल छह प्रोडक्ट यहाँ पे बन गए। ठीक है, आया समझ? चलिए आगे चलते हैं।
तो देखो सिंपल Aldol देख लिया, क्रॉस Aldol देख लिया। आपको क्रॉस Aldol समझ में आया ना? आप पहले तो ये आइडेंटिफाई कर लो कि यार कौन कौन डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन पर जब अटैक होगा तो वो कायरल बन सकता है, ठीक है। कभी कभी कुछ कुछ केसेस में ये भी हो जाता है कि जिस कार्बन से अटैक होता है वो भी अटैक करने के बाद कायरल बन सकता है। और फिर जैसे हमने केसेस बनाए कि भाई A one, A two, A three, A four या A one, A two, B one, B two, ऐसे अपने एनायंस को कैटेगराइज कर लो। ए और बी पे अटैक हो सकता है, तो जब ए वन ए पे अटैक करेगा तो कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बने, ए टू ए पे अटैक करेगा तो कितने बने, ए टू बी पे करेगा तो कितने बने, ठीक है। इस तरीके से केसेस बनाते जाओ और आंसर लेके आ जाना। एकदम हैपहैज़र्ड तरीके से रैंडमली करोगे तो नहीं होगा, इसका ध्यान रखना। एक और तरह का Aldol होता है इंट्रामोलिकुलर Aldol. जब कुछ इस तरीके का कंपाउंड होता है ना जिसमें एक ही कंपाउंड में दो कार्बोनिल, अ, ग्रुप्स लगे हुए हैं, एक ये और एक वो, और जब फाइव मेंबर्ड, फाइव मेंबर्ड और सिक्स मेंबर्ड रिंग्स बनने की उम्मीद हो तो फिर इंट्रामोलिकुलर Aldol हो जाता है, क्योंकि इतने फाइव और सिक्स मेंबर्ड की रिंग काफी स्टेबल होती है। इसलिए जब फोर मेंबर्ड थ्री मेंबर्ड बनेगा तो नहीं होगा, सिक्स मेंबर्ड के ऊपर रिंग्स बनेगी तो भी नहीं होगा। तो यहाँ पे इस तरफ माइनस चार्ज आएगा, वन टू थ्री फोर फाइव, तो वन पे नेगेटिव चार्ज आएगा, वो फाइव पे अटैक करेगा और हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे हीट भी क्या है तो एल्कीन बन जाएगी, ठीक है। इसको अगर एक बार इसके लिए मैं आपको करके दिखाऊं तो हम इसको, अ, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव पे जाके आपका अटैक होगा, तो जो अपना इनिशियली प्रोडक्ट बनेगा, मतलब हीट करने से पहले, वो कुछ इस तरीके से बनेगा। भाई यहाँ पे हमारा माइनस चार्ज है, ठीक है, यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है। जब हम इसको रीअरेंज करके बनाएँगे तो ये कुछ इस तरीके से बनेगा और यहाँ पे अपना नेगेटिव चार्ज है, तो ये नेगेटिव चार्ज इस डबल बॉन्ड ओ पे अटैक कर देगा। क्या कर देगा? अटैक कर देगा। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, यहाँ पे आएगा OH और इस डबल बॉन्ड ओ को अपन ने मिस कर दिया था, यहाँ पे भी आएगा डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। ये अपना इनिशियली यहाँ पे इस तरीके का, so this is the aldol that is formed. ये क्या होगा? Aldol होगा जो यहाँ पे अपना बनेगा। इसके बाद अपने को क्या करना है, इसके बाद अपने को एक एल्कीन बनाना है। क्यों? क्योंकि हमने हीट भी कर रखा है। तो जब हम इसको हीट भी कर रखा है, जब हम इनको एल्कीन बनाना होगा तो ये OH यहाँ से हट जाएगा एंड एक डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा विच will be here. ये यहाँ की सबसे स्टेबल एल्कीन बनेगी। क्यों? क्योंकि हमको number of alpha H count करने हैं। तो फाइनल प्रोडक्ट क्या बन जाएगा? फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा ये। आई बात समझ में? बस इससे एक और मिलता जुलता हम एग्जांपल कर लेते हैं, ये आपको करना है, बस इसमें ध्यान रखना कि या तो फाइव मेंबर रिंग बनेगी या सिक्स मेंबर रिंग बनेगी, इसके अलावा और कुछ नहीं बन सकता है। तो इसको एक बार आप करो, फिर मिलते हैं।
अब कई बच्चों ने तो क्या किया होगा, जैसे मैंने पहले किया था ना वैसे कर दिया होगा कि सर माइनस चार्ज यहां बनाएंगे, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन। पर आपको पता है सेवन मेंबर रिंग नहीं बन सकती, तो यहां से तो अटैक नहीं हो सकता। अब अटैक कराए कहां से? बात तो यही है कि अब अटैक किधर से कराया जाए। तो अटैक कराने के लिए या तो आपके पास क्या ऑप्शन है भाई, माइनस चार्ज इधर ही आना पड़ेगा, क्योंकि तभी वन टू थ्री फोर और फाइव मेंबर रिंग बनेगी। तो इस पर जो माइनस चार्ज है वो अंदर वाले कार्बन पे आएगा और अंदर वाले कार्बन पे आएगा और OH माइनस फिर हम इसको हीट देंगे तो कुछ इस तरीके का प्रोडक्ट बनेगा। ठीक है, तो इसको अगर मैं नंबरिंग करके आपको मार्क कर दूं, so this is the first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon and fifth carbon. Fifth carbon पे एक मिथाइल है, फिफ्थ कार्बन पे एक मिथाइल है, फर्स्ट कार्बन पे एक C S three C double bond O group है, मतलब जिसमें सी और डबल बॉन्ड ओ के कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो C double bond O C S three group है, मतलब जो हमने बनाया है वो एकदम सही है। तो ये क्या हुआ, इंट्रामोलिकुलर Aldol. अब अपन अगले रिएक्शन पे चलते हैं, which is Cannizzaro reaction. क्या है भाई cannizzaro reaction? ये उन एल्डिहाइड, cannizzaro reaction सिर्फ एल्डिहाइड देते हैं, एक केस और होता है जो Cannizzaro देते हैं, वो भी अभी आपको बताऊंगा। पर एल्डिहाइड और कीटोन में अगर हम देखें तो सिर्फ एल्डिहाइड cannizzaro reaction देते हैं। और कैसे एल्डिहाइड? जिन पे अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता। कैसे वाले एल्डिहाइड देते हैं? जिन पे अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता। ठीक है, आप कॉन्सेंट्रेटेड NaOH लेते हो, यहां पे क्या लेते हो? Concentrated NaOH। तो Aldol से दो डिफरेंस है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है और रिएक्शन एल्डिहाइड पे हो रही है, एंड सिर्फ कब हो रही है? जब हम कॉन्सेंट्रेटेड NaOH ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं? कॉन्सेंट्रेटेड NaOH ले रहे हैं। हमने वहां पे डाइल्यूट NaOH लिया था Aldol के अंदर, यहां पे हम क्या ले रहे हैं? कॉन्सेंट्रेटेड NaOH या concentrated KOH and heat. Heat तो लेनी ही है तभी रिएक्शन हो पाता है यहाँ पे। ठीक है, आ रही बात समझ में? चलिए आगे चलते हैं। हमारे पास ये है मैकेनिज्म भी अभी समझ लेंगे। जब हम इस पे कॉन्सेंट्रेटेड KOH का अटैक कराते हैं तो एक तो बन जाता है क्या, एसिड, और एक बन जाता है अल्कोहल। तो यहाँ पे हमने एल्डिहाइड से एसिड प्लस अल्कोहल बनाया, तो इधर कार्बन प्लस थ्री में बैठा है, इधर कार्बन प्लस वन में बैठा है, यहाँ पे plus two, plus two, plus one, plus three क्या है, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो ऑक्सीडेशन भी साइमल्टेनियसली हो गया रिडक्शन के, तो कौन सी रिएक्शन कहलाएगी, डिस्प्रपोर्शनेशन। तो ये organic chemistry में होने वाली one of the most important disproportionation reaction है। क्या है ये? डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है। ऑक्सीडेशन भी हुआ इस केस में, रिडक्शन भी हुआ इस केस में। मैकेनिज्म देख लेते हैं फटाफट। HCOH है, यहां पे देखो जब OH माइनस आएगा तो यही कार्बन पर अटैक करेगा, कर देगा, ठीक है, करा, ये वाली स्पीशीज बनी। अब ये जब नीचे जाएगी तो या तो OH माइनस निकल के बाहर चला जाए, जहां से शुरू किया था वापस वहीं पे पहुंच जाएंगे, तो ये तो फिजिबल नहीं है, ये वाला काम तो हम नहीं करेंगे। दूसरा काम क्या बचा कि हाइड्रोजन को बाहर भगा दिया जाए। जैसे हाइड्रोजन को बाहर भगाएंगे तो क्या स्पीशीज बनेगी, ये OH और H को माइनस चार्ज के साथ बाहर भगाना पड़ेगा, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं ऑक्सीजन से कार्बन की तरफ, वो इलेक्ट्रॉन्स किसको देने पड़ेंगे, हाइड्रोजन को। अब समझ में आ रही है बात कि हीट की जरूरत क्यों थी? भाई अगर आप हीट दोगे ही नहीं, जब तक बहुत ज्यादा मारामारी नहीं बचाओगे, जब तक बहुत ज्यादा एनर्जी नहीं दोगे सपोर्ट करने के लिए, तब तक हाइड्रोजन किसी भी कीमत पर ऑक्सीजन का नेगेटिव चार्ज अपने ऊपर नहीं लेगा। ठीक है, यहां पे भी फिर से सेम बात है, रिवर्सिबल रिएक्शन तो हो ही रहा होगा, वो नहीं रुकेगा, सिर्फ कुछ हजारों में से एक केस में हाइड्रोजन बाहर निकलेगा तो रिएक्शन आगे चली जाएगी, तो वो केस बार बार रिपीट होता जाएगा। तो H minus बना, H minus को सामने ये वाला मॉलिक्यूल दिख रहा होगा, वो उस पर अटैक कर देगा, तो जब H minus इस पर अटैक करेगा तो क्या हो जाएगा, ये इसकी रेट डिटर्मिनिंग स्टेप हो जाएगी, C H three O minus बन जाएगा, क्योंकि ये H इस पे हुआ, H का माइनस वापस ऑक्सीजन पे चला गया। ये रिएक्शन हो ही इसलिए पाता है, सिर्फ एक बीच की इंटरमीडिएट स्पीशीज के लिए ऑक्सीजन का माइनस चार्ज हाइड्रोजन पे जाता है। जैसे हाइड्रोजन पे ऑक्सीजन का माइनस चार्ज गया, वो तुरंत ट्रांसफर कर देता है सामने वाले मॉलिक्यूल के ऑक्सीजन को कि भैया तुम रखो मेरा सादर चरण स्पर्श, पर मैं तो नेगेटिव चार्ज नहीं रख सकता, गरीब आदमी हूं, तो सामने वाले को दे देता है C H three O minus, और फिर जो हमने पानी लिया है ये C H three O minus उससे जाके हाइड्रोजन ले आएगा। ठीक है, मतलब ये तो एक्चुअली इससे जाके लेके आ जाएगा क्योंकि ये एसिड है, पहले तो यहाँ पे एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा, फिर ये जो अपना कॉन्जुगेट बेस बना कार्बोक्सिलिक एसिड का, ये पानी से जाके हाइड्रोजन लेके आ जाएगा, और हमारे पास फिर फाइनली जो अपने प्रोडक्ट है एसिड प्लस अल्कोहल, अगर पानी लिया है तो एसिड प्लस अल्कोहल बनेगा, और अगर पानी नहीं लिया है, अगर आपने इस केस में पानी नहीं लिया है तो यहां पे जो Na plus लिया था वो आके जुड़ जाएगा। क्या जुड़ जाएगा? जो Na plus लिया था वो आके जुड़ जाएगा। पानी लिया है तो ये हो जाएगा, और अगर नहीं लिया है तो सॉल्ट बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए, तो आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन फास्टेस्ट cannizzaro reaction देगा। यहां पे आपको ध्यान से देखना है कि आरडीएस क्या है। आरडीएस है H minus का इस कार्बोनिल पे अटैक। अटैक H minus कहां पे करेगा? H minus वहां पे अटैक करेगा जहां पे डेल्टा प्लस सबसे ज्यादा होगा। कहां पे अटैक करेगा? जहां पे डेल्टा प्लस सबसे ज्यादा होगा। तो Cannizzaro फास्टेस्ट कहां पे होगा? जहां पे कि डेल्टा प्लस की मात्रा सबसे ज्यादा है। तो जिस भी कार्बोनिल कंपाउंड के साथ माइनस एम, कैसा कार्बोनिल कंपाउंड? वो एल्डिहाइड जिसमें कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, ऐसे ग्रुप के साथ जब माइनस एम या माइनस आई ग्रुप जुड़ा होगा तो फास्टेस्ट cannizzaro reaction आएगा। इस क्वेश्चन से सब समझ में आ जाएगा। ये चार आपके पास ऑप्शन है। अल्फा हाइड्रोजन है क्या? नहीं है। तो फास्टेस्ट Cannizzaro कब होगा? फास्टेस्ट Cannizzaro जब होगा जब इस वाले कार्बन का डेल प्लस मैक्सिमम हो। तो ये तो प्लस एम दे रहा है, तो ये तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है, तो डेल्टा प्लस को कम कर रहा है, ये तो कटा। ये प्लस एच है, ये भी बढ़ा रहा है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ये भी कटा। ये कोई ग्रुप नहीं है, पर ये भाई साहब माइनस एम है, तो डेल्टा प्लस को बढ़ा रहे हैं, तो आंसर हो जाएगा C. C fastest Cannizzaro reaction देगा, क्योंकि यहां पे जो आरडीएस होने वाला था, जो आरडीएस होगा मतलब कार्बोनिल पे अटैक, तो कार्बोनिल के कार्बन पे सबसे ज्यादा डेल्टा प्लस की मात्रा है। चलिए बहुत ही बढ़िया, सो आंसर हमारा हो जाएगा सी। नेक्स्ट हम देखेंगे मिक्स्ड या फिर क्रॉस Cannizzaro.
इसमें काफी मजा आने वाला है। क्यों? क्योंकि OH माइनस की जिंदगी में एक बहुत बड़ी दुविधा है, भैया इस पे अटैक करें कि इस पे अटैक करें। आप बताओ कहां पे अटैक करेगा? सर बहुत सिंपल है। क्या सिंपल है सर? जहां पे डेल्टा प्लस ज्यादा होगा। तो एक बार बताओ तो सही डेल्टा प्लस कहां ज्यादा होगा? सर ये भी बहुत सिंपल है। क्यों? क्योंकि फॉर्मल्डिहाइड पे होगा। कैसे समझो, यहां पे डेल्टा प्लस जो है और यहां पे भी डेल्टा प्लस जो है उसमें अंतर क्या है? यहां का जो कार्बन है sp2, pH का भी कार्बन है sp2, पर ये डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन के साथ है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी काफी ज्यादा होगी, तो बेंजीन रिंग की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ खींच के रखेगा, तो डेल्टा प्लस की मात्रा हो जाएगी कम। यहां पे तो बेचारा हाइड्रोजन है, गरीब से कितना ही लूट लोगे, तो यहां पे हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन नहीं खींच पाएंगे, नहीं खींच पाएंगे तो डेल्टा प्लस की मात्रा होगी ज्यादा। OH माइनस किस तरफ अट्रैक्ट होगा? नेगेटिव चार्ज, जहां पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है तो अटैक होगा इधर। OH माइनस का अगर इधर अटैक होगा तो एसिड किसका बनेगा? फॉर्मल्डिहाइड का। तो ये बात ध्यान रख लीजिएगा कि फॉर्मल्डिहाइड पे एसिड बनता है। मोस्ट केसेस में फॉर्मल्डिहाइड तो एसिड बनाएगा, ये अपना फॉर्मल्डिहाइड का एसिड बन गया तो फॉर्मिक एसिड का फॉर्मेशन हो गया, और जो दूसरा ग्रुप है उसका क्या बन जाएगा? उसका अल्कोहल बन जाएगा, या फिर अगर आपने पानी नहीं लिया है तो सॉल्ट बन जाएगा, अगर हमने NaOH से शुरुआत करी थी। ठीक है, एक और क्वेश्चन करते हैं। यहां पे ये दोनों ग्रुप में पीएच अंतर किसका है? क्लोरीन का। क्लोरीन कौन सा ग्रुप है? माइनस आई। माइनस आई अगर ग्रुप है तो डेल्टा प्लस की मात्रा क्या होगी? ज्यादा। तो एसिड किसका बनेगा? जिसपे क्लोरीन लगा हुआ है। तो एसिड किसका बन गया? जिसपे क्लोरीन लगा हुआ है। और अल्कोहल किसका बन गया? जिसपे क्या है? जिसपे डेल्टा प्लस की मात्रा थोड़ी सी कम है। तो यहां पे अपना ये अल्कोहल बन गया। ठीक है, अब ये O minus इधर से खींच के ले आएगा, वो सब आपको आगे की कहानी पता है। चलिए बहुत सही। इसकी ट्रिक क्या है? जहां पे OH एडिशन होता है वो तो एसिड में ऑक्सीडाइज हो गया, और जहां पे हाइड्रोजन एडिशन होता है वो अल्कोहल में रिड्यूस हो जाता है। ठीक है, तो देखो क्रॉस आपने Cannizzaro देख लिया, Cannizzaro में भी इंट्रामोलिकुलर Cannizzaro हो जाता है। कैसे होता है भाई? OH माइनस आएगा, अटैक करेगा, ये H minus बाहर निकल के दूसरे वाले कार्बोनिल पे अटैक कर देगा। काफी सिंपल है। OH माइनस आया, इधर से H minus टूटा, इसने अटैक कर दिया, तो OH माइनस तो इधर वाले कार्बन पे जुड़ जाएगा। सो दिस वाला पार्ट will be acid, यह एसिड बन जाएगा, और ये वाला जो पार्ट है ये अल्कोहल बन जाएगा। काफी सिंपल है, यहाँ पे कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है, काफी सिंपल सी चीज है। ठीक है, सो ये अल्कोहल बन गया, ये एसिड बन गया। ठीक है, H plus दे देंगे और इसको हीट कर देंगे, तो फिर क्या होगा? हीट करने पर बेसिकली यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? डिहाइड्रेशन हो जाता है। आपने सिर्फ H plus देके छोड़ दिया तो इस तरह का कुछ कंपाउंड बन जाएगा जिसमें अल्कोहल भी है और एसिड भी है, पर जब हम इसको हीट करते हैं तो यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? डिहाइड्रेशन हो जाता है। कैसे होता है चलो देख लेते हैं। यहाँ पे ये है, ये OH है, इधर इसको ये OH ऐसे बना लेते हैं, इस OH को हम कुछ इस तरीके से बना लेते हैं। यहाँ पे भी एक कार्बन होगा जिसका डबल बॉन्ड O होगा, ठीक है, और उस पे भी इस तरफ इस तरफ कुछ OH होगा और यहाँ पे इस तरीके से OH होगा, ठीक है। तो ये पानी बाहर और इधर से भी ये पानी बाहर, तो जिसको हम येलो से मार्क कर रहे हैं ये वाला ऑक्सीजन, और ये जो हम टिप मार्क कर रहे हैं ना, ये वाला ऑक्सीजन, ये जो पूरा येलो से गोला कर दिया है ये, और ये ऑक्सीजन और ये कार्बन, ये जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो फाइनल प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, ऐसा कुछ बन जाएगा। आ रही है बात समझ में? देखो इसको हटाओ, ये यहां से गया तो ये ऑक्सीजन और ये कार्बन यहाँ पे जुड़ गए, ठीक है, ये कार्बन और ये ऑक्सीजन यहाँ पे जुड़ गए। सिमिलरली ये पानी यहाँ से हटा तो यहाँ पे जो ऑक्सीजन था, यहाँ पे जो ऑक्सीजन था और ये जो कार्बन था ये जुड़ गए, तो ऐसा कुछ दिख रहा है आपको, बन गई सिक्स मेंबर रिंग, ठीक है। तो इस तरीके से डिहाइड्रेशन हो जाता है। चलिए तो एक और सिमिलर क्वेश्चन है, अगर हम इस तरह से कुछ करेंगे तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेटेड NaOH, इधर अटैक होगा, दोनों पोजीशन सेम है, किधर भी अटैक हो सकता है, तो एक तरफ एसिड एक तरफ अल्कोहल, इसको थोड़ा तमीज से अगर हम बना लेंगे तो ये इस तरह से बन जाएगा, और यहां से ये अपना वाटर मॉलिक्यूल बाहर, तो ये ऑक्सीजन बीच में आके जुड़ जाएगा और ऐसा कुछ हमारे को दिखेगा। आप आराम से इसको बना सकते हो, सिर्फ एक केस बनाना था, केस बताना था आपको कि जब हम हीट करते हैं तो डिहाइड्रेशन हो जाता है। क्या हो जाता है, डिहाइड्रेशन। जहां पे दो पानी के मॉलिक्यूल निकलने की संभावना है वहां पे दो पानी के मॉलिक्यूल निकल जाएंगे, जैसा कि हमने पिछले केस में देखा। यहाँ पे एक ही पानी के मॉलिक्यूल के निकलने की संभावना थी तो एक ही मॉलिक्यूल निकलेगा, ठीक है, तो अपना ऐसा कुछ बन जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया। तो देखो Aldol हो गया, Cannizzaro हो गया, जो थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है haloform test, वो हम देखने वाले हैं। हेलोफॉर्म किस किस पे होता है, हेलोफॉर्म क्यों बोला जाता है रिएक्शन को, क्योंकि आपके पास ये हेलोफॉर्म बनते हैं भाई। ये अपना सबसे इंपॉर्टेंट है आयोडोफॉर्म। क्या है ये सबसे अपना इंपॉर्टेंट आयोडोफॉर्म, क्यों? क्योंकि इसमें विजिबल टेस्ट आता है, येलो क्रिस्टलीन पीपीटी यहां पे बनता है। ये ब्रोमोफॉर्म, ये क्लोरोफॉर्म और ये फ्लोरोफॉर्म कैसे बनता है, क्या होता है, चलो देखते हैं। हम एक ऐसा कार्बोनिल कंपाउंड लेते हैं जिसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए। ये रिएक्शन सिर्फ तब होगा जब तीन अल्फा हाइड्रोजन होंगे। कब होगा ये रिएक्शन? जब सिर्फ तीन अल्फा हाइड्रोजन होंगे, इसके अलावा ये रिएक्शन नहीं होगा। क्या बोल रहा हूं मैं? सिर्फ तीन अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए, उसके बिना haloform reaction नहीं होगा। इस पे हम क्या लेते हैं भाई, NaOH plus X2, मतलब एक बेस और हेलोजन। क्या लेते हैं? बेस प्लस हेलोजन लेते हैं, ठीक है। जब हम इसका रिएक्शन करवाते हैं तो हमारे को मिल जाता है एक एसिड का सॉल्ट और हमको मिल जाता है हेलोफॉर्म। क्या मिल जाता है? Haloform, CHX3। Mechanism क्या है, कैसे होता है, देखते हैं।
भाई एक बात समझना, ये OH माइनस है तो ये OH माइनस क्या करेगा, या तो यहाँ पे जाके अटैक करेगा, रिवर्सिबल रिएक्शन होगा, कुछ नहीं होगा। देखो आपने तीनों के मैकेनिज्म में सेम चीज ये है कि OH माइनस सबसे पहले कार्बोनिल के कार्बन पे अटैक करता है, वहाँ उसकी कोई बात बनती नहीं दिखती, तो वो अल्फा पोजीशन पे जाके कुछ कुछ करता है, तो इसके अल्फा हाइड्रोजन को निकालेगा, कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आएगा, और ये स्लो स्टेप है क्योंकि कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आ रहा है। क्या आ रहा है कार्बन पे? Negative charge. Carbon पे नेगेटिव चार्ज आया, आपने साथ में हेलोजन भी लिया हुआ था, X2 लिया हुआ था, तो ये नेगेटिव चार्ज X2 पे अटैक कर देगा, क्लीवेज हो जाएगा वहाँ पे बॉन्ड का, इस तरह से कुछ बन जाएगा। अब फिर से OH माइनस आएगा, छोड़ेगा थोड़ी ना, दो और अल्फा हाइड्रोजन है तो सही अभी भी, और इस बार हाइड्रोजन निकालना इजी हो जाएगा। आप पूछोगे सर क्यों इजी हो जाएगा? क्योंकि जब हम इस बार हाइड्रोजन निकालेंगे तो माइनस चार्ज इस कार्बन पे आएगा, इस कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को कार्बोनिल का कंपाउंड भी, मतलब कार्बोनिल का कार्बन भी खींच रहा है, और हेलोजन की जो माइनस आई इफेक्ट है वो भी इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच रहा है, तो कार्बन रिलेटिवली ज्यादा स्टेबल बनेगा। ज्यादा स्टेबल बनने से ये स्टेप भी हो जाएगा, ठीक है। ये H का गया तो यहाँ पे दो X जुड़ जाएँगे। कैसे भाई? ये फर्दर जाके X2 पे अटैक कर देगा, यहाँ पे दो X जुड़ गए, वापस से OH माइनस आएगा, बचा हुआ हाइड्रोजन को भी खा लेगा, इस तरह से कुछ बना, X2 पे अटैक हो जाएगा और अपना फाइनली CX3 बन जाएगा। फिर से OH माइनस आएगा, मानेगा थोड़ी ना, SNAE reaction, ये आप जानते हो, ये OH माइनस इधर अटैक करेगा तो CX3 leaving group की तरीके से बाहर चल जाएगा। अब बच्चों के मन में क्वेश्चन आता है, सर CX3 कैसे लीविंग ग्रुप बन के बाहर जाएगा, कार्बन पे तो नेगेटिव चार्ज है। कार्बन का नेगेटिव चार्ज स्टेबलाइज्ड है क्योंकि तीन तीन हेलोजन का क्या लग रहा है, माइनस आई लग रहा है। क्या लग रहा है? माइनस आई लग रहा है। और यहाँ पे कुछ हद तक बैक बॉन्डिंग भी हो जाती है क्योंकि हेलोजन के वेकेंट ऑर्बिटल में कार्बन अपना नेगेटिव चार्ज डाल देता है। तो फाइनली यहाँ से CX3 बाहर निकल के जाएगा, CX3 minus बनेगा, इस एसिड में से H plus निकाल के HCX3 बना लेगा या CHX3 बना लेगा, तो हमारे पास एसिड का सॉल्ट प्लस CHX3 बन जाएगा, which is a precipitate, जो कि प्रेसिपिटेट हो जाता है। क्या हो जाता है? प्रेसिपिटेट हो जाता है। इस रिएक्शन को क्या बोलते हैं? haloform reaction बोलते हैं, ठीक है। आपको P and Q find करना है, I two NaOH लिया है तो अटैक किस जगह होगा? जहाँ पे तीन अल्फा हाइड्रोजन है, इधर अटैक नहीं होगा। तीन अल्फा हाइड्रोजन चाहिए हैं हेलोफॉर्म कराने के लिए, तीन अल्फा हाइड्रोजन चाहिए हैं हेलोफॉर्म कराने के लिए। कितने अल्फा हाइड्रोजन चाहिए? तीन अल्फा हाइड्रोजन चाहिए हैं। तो यहाँ पे अटैक होगा, जहाँ पे अटैक होगा शॉर्ट ट्रिक क्या है, उसको काटो, दो हाइड्रोजन को हटा के, मतलब यहाँ से इसको काटो, सिर्फ एक हाइड्रोजन बचाओ और तीन हेलोजन लगा दो, तो क्या बना दो, CHI3 बना दो। जिधर से ये बॉन्ड कटा है कार्बोनिल कंपाउंड के साइड से, उस जगह पे एक आप OH जोड़ दो, ठीक है, O minus जोड़ दो। हम यहाँ पे क्योंकि हमने कुछ एसिड वैसिड नहीं लिया है, उस जगह पे एक O minus जोड़ दो, तो P तो क्या बन जाएगा, P अपना बन जाएगा CHI3, और Q क्या बन जाएगा, C double bond O, O पे माइनस C H two and C H three. और ये जो NaOH का Na plus है ये इसके आजू बाजू आके मंडराने लगेगा, आयनिक बॉन्डिंग हो जाएगी। सिंपल सा रिएक्शन होता है, कोई ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना। बॉन्ड को काटा, जहां पे तीन अल्फा हाइड्रोजन है उसको सी एच आई थ्री या सी एच एक्स थ्री बनाया, डिपेंडिंग ऑन क्या हेलोजन लिया है, और जो बॉन्ड टूटा उसकी वैलेंसी को कंप्लीट करने के लिए, कार्बोनिल कंपाउंड के कार्बन की वैलेंसी को कंप्लीट करने के लिए एक O minus हमने लगा दिया। चलिए बहुत बढ़िया। कौन कौन iodoform test देगा? जहां पे तीन अल्फा हाइड्रोजन होंगे, यहां पे है ये दे देगा, यहां पे इस पे है, कलर दूसरा कर लेते हैं, यहां पे इस पे है ये भी दे देगा, इधर नहीं है तो नहीं देगा, इस पे भी नहीं है तो नहीं देगा, इस पे यहां पे इधर है सो this will give, इधर है तो ये भी iodoform test दे देगा, इधर है ये भी दे देगा, ये नहीं देगा क्योंकि तीन अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। क्या है कंडीशन? तीन अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए हैं, तीन अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। अब एसिटिक एसिड और उनके डेरिवेटिव आयोडोफॉर्म नहीं देते, एस्टर के केस में haloform reaction हो जाता है, इसका ध्यान रखना। हमने देखा कि यार एक तो एल्डिहाइड होना पड़ेगा या फिर कीटोन होना पड़ेगा जिसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन है। दूसरा एसिटिक एसिड मतलब एसिड वाले जो कंपाउंड्स होते हैं वो ये टेस्ट नहीं देते, एसिड डेरिवेटिव्स भी नहीं देते, सिर्फ एक acid derivative which is ester वो iodoform test देता है। एक डेरिवेटिव जो कि एस्टर है वो iodoform test देता है। और एक और कंपाउंड एल्कोहल, कौन सा कंपाउंड? एल्कोहल, वो भी iodoform test देता है। अल्कोहल आल्सो गिव आयोडोफॉर्म या haloform reaction. क्यों? क्योंकि पहले अल्कोहल स्पेसिफिकली आयोडोफॉर्म देता है। क्यों? क्योंकि आयोडीन की ताकत है कि वो इस कार्बन को जाके ऑक्सीडाइज करके डबल बॉन्ड ओ बना सकता है। एक बार डबल बॉन्ड ओ बना, यहां पे तीन अल्फा एच है, फिर तो हमारा आगे रिएक्शन हो ही जाएगा और C H three C O O minus plus C H I three बन जाएगा। तो इसका ध्यान रखना कि एल्डिहाइड और कीटोन जिनमें तीन अल्फा एच हैं उनके अलावा iodoform test एस्टर और एल्कोहल भी दे सकते हैं। एस्टर और यार एल्कोहल भी वही वाला एल्कोहल जिसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन है। तीन अल्फा हाइड्रोजन होने की तो कंडीशन एब्सोल्युटली नेसेसरी है, क्योंकि अगर वो हुए ही नहीं तो सी एच आई थ्री बनेगा ही नहीं, तो iodoform test नहीं होगा। ठीक है, आया समझ? ये दे सकता है क्या? नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि तीन अल्फा हाइड्रोजन मिसिंग है। चलो अब इसमें आपसे पूछा जा रहा है ए बी एंड सी बताएं, तो NaOH के साथ जब हम इसका रिएक्शन करवाएंगे तो SN2 mechanism से इधर अटैक होगा, Cl बाहर, और अपना ये बन जाएगा C H three C O H C H three और यहां पे बन जाएगा H। इसके बाद मैं NaOH I2 के साथ रिएक्शन करवाऊंगा तो B बनेगा प्लस C बनेगा। सबसे पहले तो ये ऑक्सीडाइज होके डबल बॉन्ड ओ बनाएगा। क्या करेगा ये? ऑक्सीडाइज होके डबल बॉन्ड ओ बनाएगा। फिर उस पे NaOH और I2 का दोबारा से रिएक्शन होगा, तो मेरा बन जाएगा CH3COO minus जो कि अपना B है, प्लस CHI3 जो कि मेरा C है। आया समझ में? हुआ क्लियर? ठीक है, चलिए बहुत ही बढ़िया। तो चलो हमको ये भी तो देखना है भैया एस्टर पे कैसे रिएक्शन होता है। तो जब हम एस्टर लेते हैं और OH माइनस का अटैक कराते हैं तो वो अटैक करके इसको बाहर निकाल देता है। जैसे इसको बाहर निकालेगा तो RO minus बनेगा और CH3COOH बनेगा। RO minus क्या करेगा, इस CH3COOH जो एसिड है वहां से H plus खींच के लिए आएगा। फाइनल स्पीशीज यहां पे ये अपना ROH और हम H plus देंगे तो एसिड भी बन जाएगा। अब अगर ये ROH मान लो, अगर ये इस तरीके का मान लो यहां पे ये वाला पर्टिकुलर ROH बना तो आयोडोफॉर्म हो सकता है। तो वो वाले एस्टर जिनसे हमको ऐसे अल्कोहल मिलते हैं जिनके पास तीन अल्फा हाइड्रोजन होते हैं, वो एस्टर iodoform test दे सकते हैं। वो एस्टर क्या दे सकते हैं? iodoform test दे सकते हैं। एस्टर में ऐसी क्या खूबी है? एस्टर की खूबी है कि एस्टर पे अटैक कराने से अल्कोहल बन रहा है, और हमने देखा कि अल्कोहल जो है वो आयोडोफॉर्म दे देगा, प्रोवाइडेड इन अल्कोहल भाई साहब के पास तीन अल्फा हाइड्रोजन हो। ठीक है, तो देखो आज का जो रिवीजन लेक्चर है ना बहुत इंपॉर्टेंट था यार। Aldol, Cannizzaro, हैलोफॉर्म ये हमने इतने डिटेल में अच्छे से revise किया, ठीक है ना। तो आप इसके पहले तो ऐप इंस्टॉल करके जो आपको यहां से मिल जाएगी, कुछ कुछ ऐप इंस्टॉल करके क्वेश्चंस जरूर कर लेना, ठीक है ना। esaral के ऐप में होमवर्क इंडेक्स होता है, आपको चैप्टर वाइज होमवर्क इंडेक्स मिलता है, उससे कुछ क्वेश्चंस कर लोगे तो ये आपको बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा, ठीक है। जो लोग नए हैं उनको बता देता हूं, esaral के ऐप को इन चारों लोगों ने बनाया है, संवारा है, सजाया है, ठीक है। कौन कौन भाई? मैं प्रतीक गुप्ता, मेरे को आप जानते हो, एन के गुप्ता सर जो एलन के एक्स वाइस प्रेसिडेंट थे, जिन्होंने आज तक हजारों बच्चों को आईआईटीएन और डॉक्टर बनाया है और टोटल दो लाख से ऊपर बच्चों को मेंटर किया है, खुद आईआईटी कानपुर से है। तीस साल से ज्यादा का कोटा का एक्सपीरियंस है यार, कोटा को बनते हुए देखा है, बनाया है कोटा को बहुत काफी हद तक, ठीक है। सारांश सर ऑल इंडिया रैंक इकतालीस, उनकी फिजिक्स की रिवीजन सीरीज तो यार इतनी ऑसम है, इतने सारे बच्चे देखते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप भी उसको बिल्कुल देखें, आपके फंडे बहुत जल्दी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। JEE Mains में ऑल इंडिया रैंक इकहत्तर थी, एलन में पांच छह साल उन्होंने पढ़ाया, फिजिक्स टीचिंग एक्सपीरियंस है, उनके भी पढ़ाए हुए हजारों बच्चे आईआईटी बन चुके हैं या आईआईटी में पढ़ रहे हैं। साथ में अर्पित माहेश्वरी सर भी हैं, all India rank two IIT JEE, all India rank seven JEE Mains. सब कुछ छोड़ छुड़ा के आप लोगों तक high paying jobs, well settled career, सब कुछ छोड़ के आप लोगों तक बेस्ट एजुकेशन पहुंचे घर पे। अब तो जमाना भी वही है, काम कर रही है पूरी esaral की टीम, ठीक है। तो अगर आपको ये रिवीजन सीरीज अच्छी लग रही हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना और यार वीडियो को लाइक भी करना है और सब दोस्तों में शेयर भी करना है। तो अगली बार मिलते हैं जो बाकी रिमेनिंग नेम रिएक्शंस हैं उनको लेकर। All the best.